हेलो, आज मैं आप सबके साथ जैकी की स्टोरी शेयर करना चाहती हूँ। जैकी मुझे एटीनथ ऑफ जैन को मिली थी और किसी ने मुझे मैसेज किया कि बस स्टैंड के पास एक डॉग है, बहुत बुरी हालत में पड़ा हुआ है। और जब इवनिंग में मैंने जैकी को देखा तो मैं उसे तुरंत वहाँ से रेस्क्यू करके डॉक्टर के पास लेके गई। तो डॉक्टर ने जैकी की एक छोटी सी सर्जरी की और जैकी को वापस भेज दिया। तो इस हालत में मैं जैकी को वहाँ नहीं छोड़ सकती थी। मैं जैकी को अपने घर ले आई। जैकी से बहुत बुरी वाली एक स्मेल आ रही थी क्योंकि बच्ची काफ़ी दिनों से वहाँ पड़ी हुई थी। सर्जरी के बाद जैकी खाना खा लेती थी, लिक्विड खाना खाती थी। तो एक दिन मैंने नोटिस किया कि जैकी का जो फेस है ना, उसके नीचे की बोन पूरी टूट चुकी थी और जो नीचे के दांत आप देख सकते हो ऊपर वाले पार्ट में जाके टच करते थे। और फिर दोबारा मैं जैकी को डॉक्टर के पास लेके गई और डॉक्टर ने जैकी की सर्जरी की और आप देख सकते हो जैकी का नीचे का मुँह डॉक्टर ने सर्जरी से कट कर दिया और उसके बाद ये लिक्विड डाइट पे ही रहती थी। ये मैं उस दिन उसे घर लेके आई थी, उस दिन की वीडियो है। सब डॉग्स के साथ ये खेलती थी। इस बच्ची ने इतना कुछ होने के बाद भी अपनी हिम्मत नहीं हारी। ये अपना खाना खा रही थी, आराम से रह रही थी। और मैंने कुछ चीज़ें नोटिस की कि जब इस बच्ची को किसी गाड़ी वाले ने अपने गाड़ी के नीचे कुचला या गलती से कुचला, चलो मानो जान के तो कोई नहीं करता, गलती से कुचला, और जो सड़क पर स्टोन्स पड़े होते हैं वो इस बच्ची के बॉडी के अंदर तक चले गए थे। इस बच्ची के जो नेल्स थे वो पूरा जड़ से ख़त्म हो गए थे। ये चीज़ें मुझे धीरे धीरे मैंने नोटिस की क्योंकि जब ये आई थी मैं प्रॉपर इसे खाना दे के सुला देती थी, रेस्ट देती थी, क्योंकि बच्ची तीन चार दिन से वहाँ पड़ी हुई थी। अठारह जनवरी को ये मेरे घर आई थी, बट क्या हुआ धीरे धीरे जैकी ने अपनी पिछली लेग्स पे वेट लेना बंद कर दिया। उसके बाद मैं डेली डॉक्टर के पास इसे लेके जाती थी, रिक्वेस्ट करती, डॉक्टर बोले कि हमें हम क्या कर सकते हैं, हम दवाई दे रहे हैं, इंजेक्शन लगा रहे हैं, लाइक एफर्ट्स ये कर रही है, बट इसकी बॉडी उस काबिल नहीं रही कि ये रिकवर कर पाए। क्योंकि जब भी किसी बच्चे को चोट लगती है उसे तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट मिल जाना चाहिए, लेकिन हम जैसे लोगों को बहुत दिनों बाद पता लगता है। ये हर बंदे की ड्यूटी है कि जो आसपास के लोग हैं इन बच्चों की हेल्प करें, इनको डॉक्टर के पास लेके जाएं, बट लोग अपनी ज़िम्मेवारी नहीं निभाते, वो देख के इग्नोर करके चले जाते हैं। और जब हम जैसे लोगों के पास बात आती है तो हम हर वो कोशिश करते हैं कि जिससे इन बच्चों की लाइफ बच पाए।
मैं मैं जैकी को डेली ऐसे लिक्विड डाइट देती थी। ये ये इसके जब ये भगवान के पास गई, तीन चार दिन पहले की ये वीडियो है, मैं उसको डाइट देती थी ताकि ताकि उसको एक एनर्जी मिले। मुझे बहुत से लोगों ने ये भी बोला कि आप इसको इंजेक्शन लगवा दीजिए, ये भगवान के पास जल्दी चली जाएगी। बट जब मैं इसके एफ़र्ट्स देखती थी, ये अपने लिए लड़ती थी, तो मैं ये बोलती थी और ये सोचती थी कि जब ये इतनी कोशिश कर रही है तो मैं कोशिश क्यों ना करूँ इसे बचाने के लिए। तो मैंने हर वो संभव कोशिश की, इसको डॉक्टर के पास लेके गई, डेली डाइट देती थी। ये एक ही जगह पर पड़ी रहती थी, यहीं पर ये टॉयलेट करती थी। डेली दिन में पाँच बार इसका ब्लैंकेट चेंज करती थी मैं। इस वक्त पे आके जैकी ने बिल्कुल अपने पैरों पे वेट लेना बंद कर दिया था और मैं भगवान के आगे डेली अरदास करती थी, बाबा जी अगर जैकी ने यहाँ से जाना है तो प्लीज़ वो जल्दी चली जाए, बिकॉज़ वो बहुत दुख दे, आप इसकी बॉडी देख सकते हो अब कितनी वीक हो गई थी, खड़ी नहीं हो पाती थी, इतने दुख से लड़ रही थी। तो मैं उस कार वाले, उस बाइक वाले को बोलना चाहती हूँ कि जब भी आप ड्राइव करते हो प्लीज़ सही से ध्यान से ड्राइव किया करो। आपकी गलत ड्राइविंग का नतीजा आप देख सकते हो, ये बच्चों को अपनी जान दे के भुगतना पड़ता है। लिटरली इस टाइम पे मैं इतना रो रही थी, ये बच्ची इतनी बुरी हालत से जूझी है कि जो सड़क पे पत्थर पड़े होते हैं वो इसकी स्किन के अंदर तक घुस गए थे। ये आप इसकी बॉडी पर ये मार्क्स देख सकते हैं, इतना ज़्यादा तड़फी है। ये इसके आखिरी के पल थे जो मेरी गोद में ये बैठी हुई थी। उसके बाद जैकी को मैंने प्रॉपर जैसे एक अलविदा करते हैं वो किया और भगवान से प्रार्थना की की कि प्लीज़ इसे नेक्स्ट टाइम डॉग बना के मत भेजना। और आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ, ड्राइविंग ध्यान से किया करो, इन बच्चों को बहुत ज़्यादा पेन से गुजरना पड़ता है। ये आप इसकी बॉडी पर ये होल के मार्क्स देख सकते हैं। तो जैकी को हम सब अलविदा कहते हैं और ये डिसाइड करते हैं कि जो लोग ड्राइव करते हैं प्लीज़ अब अच्छे से ड्राइव करेंगे, जिससे इन बच्चों को चोट ना लगे और इतनी बुरी मौत से ये बच्चे इस दुनिया से ना जाएं। और जैकी की तरफ से मैं आप सबको ये बोलना चाहती हूँ कि प्लीज़ ड्राइव ध्यान से किया करो, दर्द हमें भी होता है।